हेलो दोस्तों मैं डक्टर रेखा सिना आज आप लोग के सामने फिर से एक दबा लेके आई हूँ आसा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगेंगा जानकर तो लाइक सेर और सब्सक्राइब जरूर करते जिएगा तो चलिए जानते हैं इस मैटिसिन के बारे में और बीमारी के बारे में हाँ तो आईए शुरू करते हैं ये बीमारी आखों में इंफेक्शन के कारण होता है जैसे हम लोग बहुत सारे नाम से जानते हैं अंजनी और गुहेरी इंगलिस नाम इसका इस्टाई है यह आँखों के पलकों पर होता है एक तरह से आँखों पर फूंसी हो जाती है आँखों की नमी वाले जगह में छोटी सी फूंसी हो जाती है जिसे अंजनी या गुहेरी कहते हैं जब यह परभाव आँखों पर नहीं परता है तब तक इसका रोसनी पर कोई भी परभाव नहीं परता इसके कारण भी है यह रोग अधिकतर बेक्टिरिया के कारण होता है सर्दी लगना सरीर में धी कम जोड़ी होना इसके कारण हो सकते हैं आईए अब चलते हैं इसके लक्षन के तरफ यह बीमारी पलक पर लाली आ जाती है दर्द होने लगता है और असहनिय सूजन हो जाती है यह रोग होने के कुछ दिनों बाद इसके फोरे पर मुह निकल आता और पस बन जाता पस भी कभी कभी निकलने लगता है और आखों के पलकों पर खुजली भी होने लगती है गुहेरी रोगों को ठिक करने के लिए बहुत सारी मेडिसिन हेमोपैथ में गुलब्ध है इसकी पाली मेडिसिन है पलसे टिला गुहेरी रोगों को ठिक करने के लिए पलसे टिला मेडिसिन 6 या 30 में आप उप्योग कर सकते हैं बाई यांक के गुहेरी को भी या पुड़ी तरह से ठिक कर सकती है दूसरी मेडिसिन है इपर सलफर गुहेरी रोगों को ठिक करने के लिए पलसे टिला असदी से लाब ना मिले तो हीपर सलफर मेडिसिन 6 एक्स पोटेंसी में लेना चाहिए इसकी तीसरी मेडिसिन है सलफर गुहेरी के होने पर बारबार यदि फोड़ा हो रहा हो तथा भुड़ा सुख कर करा हो जाता है ऐसे लक्षन को ठिक करने के लिए सलफर 30 CX पोटेंसी में आप व्योग कर सकते हैं आखों के उपरी भाग में गुहेरी निकल गई हो तो इसे इसे इसी मेडिसिन का व्योग करना चाहिए इसकी अगली दवा है कॉस्टिकम आखों के उपरी पलक पर गुहेरी को ठिक करने के लिए कॉस्टिकम बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है यह आप 6X पोटेंसी में व्योग कर सकते हैं इसकी अगली मेडिसिन है आखों पर आखों के नीचे अगर गुहेरी निकल गई हो तो ऐसे लक्षन को ठीक करने के लिए रस्टक्स यूज करना चाहिए इस बीमारी के लिए सेपिया भी बहुत अच्छी मेडिसिन है आखों के पलक पर लाल हो जाना इस पर करके लक्षन को ठीक करने के लिए सेपिया आप व्योग कर सकते हैं है जिसके अगली मेडिसीन है ग्रेफाइटिस या सलफड यह अधी गुहेरी ठीक होकर बार-बार हो जाती है तो उसे पूरी तरह से ठीक करने के लिए ग्रेफाइटिस या सलफड मेडिसीन का अभ्योग करना चाहिए जिसके बार बार होने वाली या गोहरी ठीक हो जाती है आसा करती हूं आपको ये मेडिसिन और बीमारी की जानकारी अच्छी लगी होगी तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो लैक, सेर और सब्सक्राइब जरूर कर दे ताकि आगे का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें धन्यवाद